हेलो सुदेंट्स आपसे बच्चों का मेरी यूट्यूब चैनल विजे सर देखर में स्वागत है चलिए आईए आज जानते हैं कुछ रोग और उनसे परभावित अंग क्योंकि यह आप एक कमपिलिटिव एक आमिनिशन के लिए बहुत इंपोर्टन है बच्चों तो चलिए एक बीज़ करते हैं जैसा कि हाँ आपोटों देख रहे हैं लिखे हमने प्रमुख रोग और परभावित अंग मने कौन सा रोग हमारे समिके किस अंग को प्रभावित करता है उनसे आज आज बैज़े этой यह लिए पाला है दूसरा बच्चो रिकेट्स रिकेट्स नामा बिमारी जो है हमारे हड़ियों यानि कि बोन्स को परभावित करता है तिसरा बच्चो अस्थमा इसे कि हम लोग दमा भी कहते हैं यह जो है फेपड़े को परभावित करता है किसे पहाइद करता है फेपड़े को तिसरा बच्चो एक्जीमा सुने हमें दाद खाज खुजली एक्जीमा हमारे त्वचा में होने वाली बिमारी है मतलब त्वचा को पहाइद करने वाल बिमारी है तिसरा बच्चो पांच नमर में है डाइबिटीज इसे हम मधु में कहते हें हिंदी में यह हमारे को प्रहाद करता बच्चों फिर है ट्रेखों मानाबत बीमारी जो हमारे आंखों को पात incarn करती है पिर फिर बैंवनिया शुने होंकि बच्चों में को था में प्रहाद करती है बढ़ा प्रहे को पार्ति करती है जो हमारे यक्रित को प्रहाद करती है पिल्या नामा ब्यमारी की सभाद करती है यक्रित को ध्यान रखिएगा फिर है असकर्वी जो हमारे दांत या मसुडे को प्रहाद करती है फिर बच्चों टाइम फायाड यह ब्यमारी जो है आत में होने वाला ब्यमारी है मैंनेंजायटीस यह हमारे मस्तिस्क जो निदैखी इन बेर फिररिया रुधीर को करती करती के ब्लड़ करती से अप्रांगी से k mandate करती है अधी को जाने के बाद आखोर में होने वाला यह जो सब्सक्राइब में किहें सस्जां तर्ट चलिंट दर्ट इस प्रांगी तर्ट करता है यह हमारे आंग को प्लेग एक समय प्लेग भी बहुत ड्राय था हम लोगों को जो चुहा से फैल दा था फ्लेग यह फैफड़े को पाइद करती है बच्चों प्लेग फैफड़े को हैजा यह मतलग जब बहुत ज़्यादा गंदगी प्रदूसर फैल जाता है तो उस समय यह हैजा हमने बहुत बच्चों यह सभी बहुत ही इंपोर्टन्ट है इन में से एक रहे कोस्टल लगवा लगवा हार कमिट्सम में आते ही हैं इसलिए इन्याग बाद रिभाइस करेजिएगा जिने आता है कोई दिकत नहीं है जिने नहीं आता है वो कोपी में नौट करके इसे याद कर ही लिज सब्सक्राइब कर लिजिए ताकि जैसे में को नया वीडियो डालू आप तक नौट कर पहुंचाए तो बच्चों तेल दें गुडबाए बाए लब यू